तो हम लोग आज एक बहुत अच्छे प्रापरटी के बारे में जानना चाहरा है पढ़ने जा रहा है जो कि हम अपने डेली लाइफ में इसको देखते हैं और अबजल करते हैं और कहीं ने कहीं आप सभी लोग इससे फैमिलियर बहुत जादे हो लेकिन टेकनिकली आप इसको नहीं सोच पाते हो कि टेकनिकल्ट टर्म में इसको कैसे कैसे डिफाइन किया जाया या टेकनिकली सुथ कैसे समझाया जाया किसी को ठीक है अगर मैं सरफेस टेंशन का भी क्या होता है तो अगर हम सिंपल इसके दिफनिशन पे चलते हैं तो यह कहता है कि मतलब कि किसी लिक्विड के या किसी फ्लूइड की बात है लिक्विड छोड़ दो यहां पर हम फ्लूइड लेके चलते हैं ठीक है तो यह कहता है कि किसी fluid के surface पे एक tensile force लगता है per unit length उसी को हम लोग बोलते हैं surface tension तो अगर आपको definition note करना हो तो मैं एक line बोल दे रहा हूँ उसको आप लोग note कर लिजिए फिर हम लोग इस पे आगे चलते हैं फिर मैं समझाता हूँ कि actually यह होता क्या है ठीक है तो definition note कर लिजिए surface tension is defined as the surface tension is defined as the tensile force acting on the surface of fluid अगर मैं यहाँ पे लिखूँ तो कह जखते हो tensile force acting on the surface of fluid bracket में liquid and gas tensile force acting on the surface of liquid bracket में on the fluid bracket में liquid and gas in contact with an other fluid in contact with any other यहाँ पे आप एक वर्ड लिख लिजेगा immiscible any other immiscible fluid रभ़ दको definition में फिर रुपीट कर रहा हूँ technically इसका definition क्या होगा कि surface tension is defined as the tensile force acting on the surface of liquid in contact with any other immiscible foreign मतलब कहते हो कि एक एक इसा पूर्स जो दो नोट के कांटेक्ट सर्फिस पर काम करता यानी जो सर्फिस के आएगा दो लेयर उसके उपर यह चीज काम करती है ठीक है जिए अगर अब या फोटेपिस समझ में नहीं आ है तो अभी मैं इसको डाइगराम से इस्प्रेइन करूंगा लेकिन अभी मैं समझाना चाह रहा हूं कि इसको लोग कैसे मतलब definition क्या होती है तो हमने क्या लिखा कि tensile force acting on the surface अब अगर हम इसको समझने कोसिस करते हैं कि यह tensile force किस दो immisible liquid की बात कर रहा है immisible का मतलब augulanceil मतलब जो आपस में एक दूसरे में भूलना सके जैसे water और oil ठीक है water oil हो गया gas और liquid हो गया ठीक है तो यहां पिछले मैं लिखवा दिया है liquid and gas यानि जब कोई दो अलग अलग fluid जो immisible हो अगर कहीं हम उनको रखेंगे तो किसी एक surface का जहां वो खतम हो रहा होगा दूसा सर्फिस शुरू हो रहा होगा उस surface के उपर एक टेंसाइल force लगती है जिसको हम surface tension कहते हैं अब अगर इसको practical life में आपको example देता हूँ आप लोग डेली आप लोग बातरूम जाते हो बातरूम में है उसमें पानी भरा हुआ है आप उस पे बहुत आराम से अपने हाथ को उसके surface पे रखिएगा ठीक है finger dip नहीं करना है ऐसा रखना है कि हाथ उसके उपर रुकने की कोसिस करें तो आपको एक करेक्टर के observe होगा कि liquid के उपर यानि जो सबसे उपर ही सता है पानी की एक कुछ ऐसा force है जो आपके हाथ को नीचे डूबने से रोपता है ठीक है आप अगर ऐसे आप जर नहीं कर पाते हो तो आप मग लेना खाली मग बाल्टी में पानी भर देना और मग को dip करना तो सभी लोगों को मग को dip करने में प्राब्लम होती है कि उसके सर्फेस का जो टेंसाइल बांड है वो ब्रेक न कर जाए अब अगर हम मग को टिल्ट करके dip करें जैसे ग्लास आपको निकालना होगा तो अगर हम पानी ऐसे ग्लास डिप करके इसे निकालने तो आपको दिक्कत नहीं आएगी लेकिन पानी ग्लास को अगर हम करो उसमें तो प्राबलम होगी आपको कुछ एक्ष्ट्रा फोस लगाना पड़ाए डिप करने के लेकिन अगर हम ग्लास को टिल्ट करके लगाए तो उस समय सर्फेस टेंसन जो होता है वहां का ब्रेक कर जाता है जिसकी वैसे वहां पर एक तरीके से डिप कर जाता है दूस उसपे मक्षी मच्छड और ओर बी कीड़े मक़ड़े उसपे चलते रहते हैं ठीके या पेड़ की पत्तिएं कि तलाब में गिरती है तो तैरती रहती है या आप जैसे चाह पीते हो कोई मक्षी पढ़ जाती या कुछ पर जाता है ठीके अन्टिर और लेस कि जब उस बरतन या किसी कप या किसी तालाब के जो लिक्विड रखा गया है उसका टेंसाइल पोर्स ब्रेक न कर जाएं ठीक है यानि कहने का मतलब यह हुआ कि जब भी कोई लिक्विड या गैस किसे दूसरे लिक्विड या गैस के कॉंटेक्ट में आता है जो उससे अगुलंसील है मतलब से मिल नहीं सकता है तो दोनों का जो कॉंटेक्ट सर्फेस होगा एक दूसरे के लिए एक टेंसाइल मेंबरेन की तरह भी हैव करते हैं अब आप कहोगे सर्फ पानी रखे हो उसके उपर यह एक्मास्फिरिक प्रिसर लग रहा होगा एयर होगा उसके उपर बाल्टी के पान के सर्फेस के उपर एयर भी इममिसिबल है भै पानी में हवाप नहीं गोल दडखते हो तो अलग हो गया तो बाल्टी में पानी है उसके ऊपर है तो जो कॉंटेक्ट सर्फेस है दोनों का जो एकदम दोनों से सतह मिल रही होगी उस सर्फेस पे एक kr guys करता है जिसको हम लोग लिखाओ इसको समझाता हूँ अप लोगों को तो हम लोग क्या करते हैं सिंपल एक कंटेनर ले ले लेते हैं इस तरीके से एक कंटेनर ले लिया गया ठीक है इस कंटेनर में क्या किया गया है कि एक लेवल तक हम लोग इसमें लिक्विड पिलप कर देते हैं माल लेते हैं यहां तक कोई फ्लूइड है और इस समय इसको हम लोग as a water treat कर रहे हैं ठीक अब इसमें हम क्या करते हैं तीन ड्रॉपलेट माल लेते हैं या तीन पार्टिकल माल सिंपल तीन मॉलिक्यूल ले लेते हैं water का तो इससे बश तरीका है एक मॉलिक्यूल लेते हैं center पर ठीक है मैं थोड़ा in large बना रहा हूं molecule हलाकि होता बहुत छोटा है लेगन आपको समझाने के लिए एक molecule हम यहा ले लेते हैं एक molecule थोड़ा मैं स्कॉल in large कर लेता हूं अच्छे आपको समझने आएगा एक यही molecule सर्फेस के नजदी के थोड़ा था ठीक और एक molecule लेते हैं जो एकदम ही सर्फेस पर है ठीक है तीन molecule हो गए है पहला आपका यह एक molecule यह A molecule है यह B molecule है यह आपका C molecule है तीन molecule हमने water के लिए A, B और C ठीक है अब यह molecule क्या है कि सब सराउंडेड बाई water है यह सब के सब पानी से सारे molecules यह पूरा पानी है इस मालेक्यूल के नीचे बहर करें यह बांडरी स्टॉच नहीं है यह मतलब यह त्लाइड यह पूरा यह पूरूंड। में चारोसाइट पानी फिल आप है अब मॉलेक्यूल के ऊपर ये सारी लेयर है तो यहाँ पर यह वाटर का लेयर है यहां लोग क्या कर सकते हैं कि यह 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 मतलब कह सकते हो कि यह आपका गैस हो गया यह आपका लिक्विड हो गया ठीक और यह सब इसके कलेक्टे हो अगर देखो तो यह सब हमारे एयर के मॉलेक्वूल्स है अगर आपको नहीं डॉनर में डॉट डॉट इसके कर रहा हूं बस यह ऐसे आपके एयर के मॉलेक्ूल्स आपको दिखाई देे ठीक है अब इसके कॉंसेप्ट को समझते है जब जो मैं समझाना चावा हूँ आप लोगों को देखिए यहाँ पर कि ए मॉलेक्वूल्स की बात करते हैं तो ये एक मॉलेखूल चारोसाइड से ऐसें मॉलेखूल से घिरा हुआ हुआ हबार मॉलेखूल भीजिदी के स्भीज़ दोटि अगर इसको राइथ हैं वाला मॉलेखूल भी इसको इसको इदर खीच रहा होगा कोगा इसके ऊपर भी पानी है यह Hayya यह इसको नीचे खीच रहा होगा यह इसको इधर खीच रहा होगा यह वाला मॉलेक्यूल तो यह वाला मॉलेक्यूल इधर खीच रहा होगा ऐसे ही जो इसको इधर नीचे खीच रहा होगा वैसे ही इसको यह भी नीचे खीच रहा होगा मतलब यह मॉलेक्यूल चारो साइट स कि यहां पर Cvantice Supreme और फकीष रहे सिंश्सक्राइब्र तो यहां पर की आपको एक आदमी आगे खीच force लग रहा है कि आप एकल विरियम में आगे करीके से तो समय सेन बराबर 0 हो गया तो इस molecule पर लगने वाला force same molecule की फूरू लग रहा है तो यह यहाँ पर 0 हो गया अब यही चीज़ आते है B molecule पर यहाँ कहीं ठीक है तो B वाले molecule पर क्या होगा नीचे वाला तो आप बताओ इसको यह जो तीन नीचे दिख रहा है यह यह वाटर थीक है तो एयर और वाटर क्या है इमिसिबल है यानि अगुलंसील है हवा पानी का मेर हो नहीं सकता है तो एयर का मॉलेक्यूल इस पानी के मॉलेक्यूल से कोई बॉंडिंग नहीं बनाएगा तो जहां- यहां पे एयर के कॉंटेक्ट में लिक्विड आ रहा होगा वहां-वहां ऐसा कोई मॉलेक्यूल नहीं होगा जो इसको ऊपर खीच रहा हो ठीक है मतलब वहां पे ऐसा कोई मॉलेक्यूल नहीं होगा जो इसको ऊपर खीच रहा हो तो अब आप देखो क्या हो रहा होगा तो तो यह net resultant इस पर क्या आएगा अब आपको 6 लोग खीच रहे हैं 6 में से 5 नीचे खीच रहे हैं और 6 छोड़ दिया आपको यह समझो कि forward backward आगे पीछे left right up and down ठीक है तो 6 direction होगे यह आपके पास 4 और 2 6 है अब उसमें यह समझो कि कोई एक आपको छोड़ दिया तो जिसने छोड़ा होगा जिस साइट से तो आप उधर की और से उसके अपोजिट सिफ्ट हो जाओगे जैसे अगर मैं इस चॉप को ऐसे खीच रहा हो दोनों साइट से यहाथ छुड़ गया तो चॉप कि इधर गया इधर गया ठीक है तो सेम ऐसे ही इस molecule को ऊपर से खीचने के लिए कोई molecule है ही नहीं क्योंकि अगर यहाँ water होता तो water current bond बनाता और वो bonding उसको बगड़े रहती molecule B तो यह कितना होगा यह होगा downward direction आएगा downward direction यानी नीचे की ओर ठीक एक conclusion यह निकल के आया सेम है से ही C वाले पर लेते हैं जो एकदम center पर है ठीक है मैंने बताया था A बीचों बीच में है पानी के B air water के interface के किनारे पे है और C एकदम ही air water के interface पे है ठीक तो यहां से इसका centroid हो गया यह अब इस पे एक force नीचे लग राए ऐसे दूसरा इधर लग रहा है तीसरा इधर लग रहा है ऐसा ही इस पे यहाँ लग रहा है एक इस पे यहाँ लग रहा है उपर की और balance करने के लिए कोई force नहीं है molecule C पे और molecule C कहाँ पे अगर मैं इसको यहाँ लिखता हूँ Molecule C is at the interface of water and air I.E. मतलब कि J आपका at contact surface पे है यह आपका contact surface पे है तो यहाँ पे net summation of forces क्या आएगा summation of forces at molecule C यह क्या होगा यह भी आपका downward होगा यानि इस पे भी नीचे की और forces लग रहा होगा तो कि उपर कोई balance करने के लिए force नहीं होगा तो अब ऐसे assume करो कि जैसे यह molecule C है वैसे इस पे हजारों molecules होगे छोड़े छोड़े यहां से यहां तक ठीक है तो conclusion क्या निकल के आता है कि जब दो immisible fluid आपस में रखे जाते हैं तो उनके contact surface पे जो molecule होता है वो दूसरे liquid या दूसरे gas से bonding नहीं कर पाता है जिसकी वज़ासे इन सब के उपर downward attractant force लगता है एक downward pull लगता है मतलब कि सब क्या की है उसको नीचे खीचे हुए है जैसे आपके घर में अंगनी होगे इसमें आप कपड़ा फाल आते हो उसके क्या होता है जैसे कपड़ा आप डालते हो अंगनी की उपर तो वो नीचे टेंशन में आजाता है ठीक है एक रस्टी बांदो इस दिवाल से उस दिवाल से और सब लोग पढ़े उसको लटक जाओ ऐसे तो क्या होगा पूरा पूरा रस्टी एक टेंसाइल जोन में आ जाएगा तो सेम ऐसा ही इस कांटेक्ट सर्फेस के उपर इतने भी मॉलिक्वल लखे गए है इन सब के उपर आपका एक तरीके से टेंसाइल पोर्स आफ एक्षन काम करता है जो हमेशा डाउनवर्ड रहता है तो यानि सारे मॉलिक्वल के उपर डाउनवर्ड अट्रेक्ट आपका लगता है तो यह लिख सकने हम लोग यहाँ पर कि अल दी मॉलिक्वल्स अट दी इंटर्फेस विल विल हैव डाउनवर्ड पुल डाउनवर्ड पुल इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि सारे सर्फेस मॉलिक्वल के उपर एक तरीके का पुल लग रहा है जिससे मतलब क्या हो जाएगा कि जो भी सर्फेस मॉलिक्वल्स होंगे यहाँ पर लिक्व सकते हो so that all surface molecules will behave like a thin film एक पतली सी परत या एक जिल्ली membrane अंडर टेंशन ठीक है यह सबसे इंपॉर्डेंट लाइन सर्फेस टेंशन के लिए इसकी वज़ासे सारे सर्फेस की molecules एक पतली जिल्ली की तरह काम करते हैं समेच्था एक टेंसर में होती है तो पतली जिल्ली कहलो या एक पतली फिल्म कहलो तो एक अधिनसाइब मेंबरेन की तरह काम करते है ठीक है जिसकी वजह से इस पूरे सर्फस के ओपर कल एक की आग करते रहता है तो यह जितना विसकस लिंपिड होगा उतना टेंसाइल फोर्स जादे होगा ठीक है जैसे आप देखो सहद है तो सहद के उपर आप पूरा पूरा चम्मच रख दो तब भी वह डिप नहीं करता है लेकिन पानी के आप चम्मच को नहीं रोक आओगे क्यों पानी का सर्फेस या जो उनके इंटर मॉलेकुल बांडिंग है उतनी स्ट्रॉंग नहीं है कि वह एक स्पून का वेट सह सके लेकिन यहीं अगर आपका एक सहद है उसके उपर आप पूरा स्पून लखोगे डिप नहीं करता है कभी ट्राई कर लेना घर पे ठीक तो मतलब मैं समझाना यह चाह रहा हूं कि जैसे ही दो इम्मिसिबल लिक् आपके आपके केज्ञा है ठीक उसके उपर क्या होगा कि आप पानी को एक तरह करते हो कि कुछ ऐसा फोर्स है जो आपके हाथ को नीचे डिप होने नहीं देगा लेकिन अगर वह टेंशन ब्रेक कर जाए आप एक फिंगर डिप कर देना उसमें तो जैसा ही वह टेंशन ब्रेक कर पूरा हाथ आपका तो अब यहां से क्या साहन में आ रहा है कि जो भी सर्फिस का मॉलेक्यूल है यह अपने आपको नीचे तरीके से खिचने की कोशिश कर रहा है तो अब जहां पर गया डाउनवर्ड पुल अब ऐसे समझो कि अगर यह मॉलेक्यूल चारु साइट से एयर में आ जाए ठीक है अब मैं इसका दूसरा डिपनिशन बदाता हूँ ठीक है यह तो एक डिपनिशन हो गया टेंसाइल पॉस एक्टिंशन अन दी सर्फेस विल भी है अब दूसरे डिपनिशन पर आते हैं अगर सपोस्ट करो कि कोई एक मॉलिक्टूल है पानी का जो एयर से स्राउंडेड है जैस मालेते हैं कोई एक मॉलिक्टूल सी डी मालेते हैं यह मॉलिक्टूल डी है ठीक और यह वाटर का मॉलिक्टूल है लेकिन यह चारों साइड से हैं से कह सकते हो यह आपका air है और यह आपका कह सकते हो water molecule है तो water का एक molecule air के बीच में कहीं रखा हुआ है just like a balloon समझो कि एक balloon है वो चारो साइट से air से घिरा हुआ है ऐसे समझो तो पानी का एक molecule चारो साइट से air में घिरा हुआ है ठीक है अब सोचो कि इस पानी के एक molecule के अंदर वे के चारे पार्टिकल्स हों में चोड़ चोड़ उँड़ होँगे ठीक है तो ऐसे समझो कि इस पूरे एक मालो यह पानी का ड्रॉप समझो इसके अंदर वे कशारे parts होगे चोड़े थोटे हमारे ठीक है तो वो क्या कर रहे होंगे भाई यह सब का सब air है तो सबसे तो भी bonding होगा नहीं यह bonding किसे कर रहा होगा आपस के molecule से तो अब देखो इसमें क्या हो रहा होगा यहां पे कि जो यहाँ पे इसका तरीके से आप कह सकते हो कि जितने भी मॉलेक्यूल यहाँ पे हैं यह सारे के सारे यह मॉलेक्यूल यह सर्फेस का होगा इसको नीचे सेंटर फूल मिलना होगा ऐसे यह वाले को इधर मिलना होगा इस वाले को इधर मिलना होगा इस वाले को इधर मिलना होगा ऐसे ये इसके दूसरी डिफिनिशन है जैसे समझो कि एक कोई मॉलेक्यूल आप हो आपके चारो साइड से आपको नीचे खीचा जाए एक ऐसे रसी ले लो और उसके चारो पेरिमिटर से उसको अंदर खीचो तो एक सर्किल बन जाएगा एक लं समझो कि अगर कोई मॉलेक्यूल है जो दूसरे किसी फ्लूइड के बीचो बीच है एक पास की बात करते हैं जैसे एक बैलून समझो तो जैसे बैलून बैलून के चारो साइड एयर होती है ठीक है तो अब बैलून के अंदर जितने पार्टिकल होंगे वह आपके मॉलेक्यूल क्या कर रहा होगा कि बाहर एयर से बांडिंग करेगा नहीं तो जितने सर्फेस वाले मॉलेक्यूल होंगे सब अपने अंदर वाले से जुड़े होंगे और सब क्या कर रहा होंगे सब को अपने अंदर खीच रहा होंगे ठीक है जैसे आप बताया ना मैंने कि कि एक रसी है उसको चारो साइड से अंदर खीचो तो सब को चारो साइड से अपने समेटने की कोसिचल क्योंकि चारो साइड से उसको दूसरी कोई बॉन्डिंग मिलेगी नहीं तो उसकी वैसे वह आपस की बॉन्डिंग की वैसे सबको अंदर की खीचेगा क्यों देखो यह आधा मॉलेक्यूल सर्फेस पे था तो आधा डाउनवर्ड पोस लगता है अब सोचो कि अगर यह पूरा मॉलेक्यूल फ्री एयर में आ गया तो फूरिय के अउपर क्या लग रहा होगा एक इंटर मॉलेक्या सDrive से उसको अंदर कीच रहा हो Tension is defined as the property of liquid by virtue of which it minimizes its surface area मैं फिर repeat कर रहा हूँ By virtue of which it minimizes its surface area Surface Tension एक ऐसी property है जो किसी भी liquid को कम से कम surface area लेने के लिए एक मजबूर कर देता है उसको ठीक है तो यहां मैं लिख देता हूँ इसको इस तरीके से Surface Tension is that property of liquid by virtue of which it Minimizes its surface area ठीक है अब इसको प्रैटिकल लाइफ में कैसे देखोगे कभी आपने सोचा है कि पानी की बूंद यानि droplet of water हमेशा एक spherical shape में क्यों होता है कभी सोचे हो कि पानी की बूंद क्यों नहीं होता है कभी सोचे हो पानी का बूंद किसी और कोई shape में क्यों नहीं होता है क्योंकि अगर आप लोग जमेट्री थोड़ पढ़े हो गए तो आपने यह पढ़ा होगा कि स्पेयर रिक्वायर्स मिनिमम सर्फेस एरिया यह मतलब यह है कि जैसे आपको सबसे कम एरिया के इसमिलेगा वैसे मैं बनाता हूं एक triangle एक rectangle ठीक है और एक आपका spare ऐसे बनाता हूं तो देखो सबसे कम सर्फेस एरिया कौन लेगा इसको इतना area चाहिए रुकने के लिए इसको इतना चाहिए रुकने के लिए इसको कितना चाहिए हैं इतना है क्रिकेट की बाल देखे ओ करकेट कोई में बाल वॉल्य बास्केट बाल फुटमल उसको आप देखते हो क्यों कितने कम love उसको फूड़ वालियाय में रुखता है लेकिन उतने वाल्यूम पा एक टूब ले लो अगर तो वो पूरा एरिया लेगा इतना निले यह रोख लेकिन एक फुटबाल इतनी उड़ी फुटबाल होगी आप फिंगर पर लेते हैं कियों कि युद की मिनिमम सर्फेस एरिया और सर्फेस टेंशन क्या करता है किसी भी लेक्वीड को एक तरीके से वह फोर्स करता है जो कि अपने आप को चारो साइट से मिनिमाइज करने कोचिस करता है अजब चारो साइट सिकोड़ेगा अपने आपको तो वह एक कहते हो कि एक ड्रॉपलेट या एक स्पेर के फॉर्म में वह जनरेट हो जाता है ठीक है इसलिए जब भी आप पानी कहीं देखते हो जब बारिस होती है या आप पा पानी की बूंद बंगती है जो कि एक स्पेरिकल फॉर्म में होती है कभी आप यह देखते होगे कि पानी का एक ट्रेंगल नीचे गिर रहा है पानी का स्कॉइर नीचे गिर रहा है कभी नहीं गिरता है तो हमेशा एक ड्रॉपलेट होता है वह एक स्पेरिकल फॉर्म में हो और वो भी इसी property का हिस्सा है, तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ example के तो example पर लिख सकते हो, यहाँ पर, droplet, ठीक है, bubble, ठीक है, यह सब इसके example है, ठीक है, और tensile force acting, इस वाले का example ले लो, तो यहाँ पर अगर example लिखना चाहोगे, तो लिख सकते हो, insect, walking on surface of water, पानी की सता पर insect चलते हैं, ठीक है, leaf floating on water, जो पेड़ की पतियां है, वो गिरती है, तो पानी में तहरती है, क्योंकि वो tensile force उनके weight को सह लेता है, सबसे जारे अच्छा है यहाँ पर कमल का पति देखते हो, पानी पर तहरते रहता है, तो tensile force की वैसे रुका रहता है, उसी पति को dip कर तो थोड़ा पानी में पूरा पूरा नीचे डूब जाएगा, ठीक, तो यह सबसे अच्छी property है, और यह इसलिए में बता रहा हूँ क्योंकि आप देखो, पानी का बून डेली देखते हो, आप डेली आप पानी यूज करत देखते हो, ठीक, पेल की पति देखते हो, पानी में पानी में तेहरते हो, तो यह सब क्यों होता है, तो कि यह एक प्रॉपरिटी, surface tension की जो उसको तरीके से बनाए रखती है, ठीक है, तो अगर कोई पूछे कि surface tension क्या होता है, तो आप ऐसे बताओगे, टेक्निकल इस तरह जाप कोई लिक्विट की लिक्विड किसी दूसरे लिक्विड के कॉनेक्ट में आएगा तो उनके सर्फेस के उपर येक ऊपरोड स्परण पोड़े जिसकी वज़ता है हिसे वाड़ जिसकी विजह करती है जो एक तैनसाइथ फोर्स उसके उपर एक्ट कर रहा होता है ठीक और सर इसी प्रॉपर्टी की वजह से कोई भी लिक्विड कम से कम सर्फेस एरिया लेने की कोशिस करता है जैसे आप कोई भी पानी का एक्जामपल ले लो तो हमेशा वो पानी की ड्रॉपलेट या बबल के फॉर्म में बनते रहता है ठीक है अब इसको मैथेमेटिकली अभी कैसे निकालेंगे तो अभी हम सिंपल फॉर्मल लिखते हैं इसका मैं सुचरा हो एक लक्च्छर और रखता हूं क्योंकि बहुत करते हैं हम लोग सर्फेस टेंशन को हम लोग सर्फेस टेंशन को डिनोड करते हैं सिग्मा से ऐसे मैं यहां लिख देता हूं सर्फेस टेंशन इसको हम लोग डिनोड करते हैं सिग्मा से ठीक है और सिग्मा क्या होता है मैंने कहा ना टेंसाइल पोर्स एक्टिंग उन्दो स तेंसायल पर यूनिट लेंथ यानि सिगमा इस एकवल टो एफ बाई अल ये यूनिट क्या है कि इसकी नियूटन पर मीटर तो सर्फ़ेस टेंसर की यूनिट क्या हो जाएगी नियूटन पर मीटर अभी बस यह आप अपने समझने के लिए जाने जाएए इसके अगले अधेक यूनिट लेंद्ध तो इंट्रडेफ्शन में ऐसे लिखना हो तो सरस्फेस टेंसर डिनोट करते हैं सिगमा से How to force acting per unit length, ठीक, unit जाएगा Newton per meter, तो तीन definition इसकी हो गए, एक तरीक है, तीन तरह संदा दसकी हो, पहला, tensile force acting on this contact surface between two invisible fluids, दूसरा, a property by virtue of which any liquid minimizes its surface area, ठीक है, तीसरा, force acting per unit length, तो भाई, इसको हमेशा per unit length पर नापते हैं, कभी हम इसकी area पर नहीं नापते हैं, यह द्यान देगा, surface tension, area पर calculate नहीं होता है, क्योंकि वो हर एक length पर काम कर रहा है, तो पूरे तालाब के surface पर काम कर रहा है, जब भी निकालना होगा, तो जहां आपको निकालना है, तो उसकी length लेके count कर लेते हैं, कि कितना length है, कितना लग रहा होगा उसके उपर, ठीक, वैसे जैसे, droplet है, तो droplet का length क्या, droplet, भाई, पानी की boond है, तो पानी के boond के चारो तरफ हवा है, ठीक है, तो हम area नहीं मान सकते हैं, उसका, हम क्या करते हैं, उसका circumference length ले लेते हैं, यानि pi into d, तो पूरा surface है, तो pi d लगाओ तो कितना होगा, पूरा circle आ गया, तो circle के पूरे boundary पे surface tension ल होती है, तो वहां से हम इसको calculate कर लेते हैं, pi into d से, तो इसलिए हम लोग जब भी surface tension निकालेंगे, तो force acting per unit length से निकालेंगे, यानि newton per meter के हिसाब से ये count होता है, sigma से इसको हम लोग डिनोट करते हैं, ठीक, तो ये अभी आपके सिर्फ जानकारी के लिए है, कि surface tension होता क्या ह है, इसकी property क्या होती है, इसका example क्या होता है, ठीक है, और इसके formula क्या होते है, तो अभी एक basic introduction था, surface tension का, next lecture में हम लोग इसकी बात करेंगे कि कोई पानी की बूंद कैसे बनती है, bubble कैसे बनता है, liquid jet कैसे बनता है, हम लोग उसको कैसे कैसे calculate कर सकते हैं, कौन सा पहले बनता ह एक आपके लिए question है, कि सभी लोग घर जाके search करिएगा कि पानी की बूंद, पानी का बुलबुला और पानी की धार, यानि liquid jet, पानी की धार, liquid droplet, पानी की बूंद, liquid bubble, ठीक है, यानि पानी का बुलबुला, ये तीन चीजे होती है, इन तीनों में से practical life में अगर आप ये आपके लिए homework रहेगा आज का, कि पानी की बूंद, पानी का बबल और एक पानी का जेट, ठीक है, इन तीनों चीजों में से सबसे जल्दी कौन सा बनता है, ठीक है, अगर आप ये search कर लोगे, तो मैं अगले चैनल बताओंगा कि इसमें से कौन सा जल्दी क्यों बनता ह ठीक है, आप से सिर्फ question ये पूछा है, कि practical life में अगर आप daily use करते हो water को, तो आप ये बताओंगा कि इन तीनों में से bubble, droplet और jet में सबसे पहले किसकी formation होगी, ठीक है, फिर मैं बताता हूं इसको कि क्यों होगा ये ऐसा, ये पूरा mathematical proof भी है, formula से भी proof कर सकते हो और आप उस सब्सक्राइब करते हैं, तो प्लीज कमेंट कर दीजेगा, मैं वहां उसको response देखें लेक्टर में cover कर लोगा, so once again, thank you very much for watching, thank you very much.